मंसौर जिले के मलहार गड़ विधान सभा के बुढ़ा गाओं के एक युवा ने पीएम विश्युकर्मा योजना के तहट अपनी बहतर कलाकारी के चलते नागपुर में पीएम मोदी के अध्यक्षता में आयुजित कारक्रम के दौरान मद्ध्रदेश का प्रतिनिधित्व क बुढ़ा के रभी लोहार जो की BCA की पढ़ाई पूरी कर घर पर ही लोहारी का काम करते हैं रभी के हाथों की कलाकारी छेत्र में चर्चे थे बुढ़ा के ही भाचपा नेता गोविंद कंडारा ने रभी की प्रतिभा को देखते हुए उसे पीएम विश्युकर्मा योजन में आविदन करने के लिए प्रोत्साहित किया था ट्रेनिंग के दौरान रभी ने अपनी कलाकारी का अच्छा परदर्शन किया जिसके बाद मंसौर के रभी लोहार और गुना के अंकित सुनी ने महरास्ट के नागपुर में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की के दौरान अपनी कलाका परदर्शन किया करकम के बाद हुनहार रभी की गाउं बापसी हुई तो गुरामिडों ने उसका जम कर स्वागत किया और उसे मिठाई खिलाई पीएम सबसे ले तो मुझे पीएम विश्व करमा योजना के बारे में एक तो सोशल मीडिया से और मेरे हमारे मंदल के महामंत्री जी गोविन जी कंडरा साथ इन्होंने बताया मुझे इन्होंने बोला एसा-इसा करना है मेंने किया और फिर मुझे मेरा एक्जुईशन था नाकपूर में फेले वहां से फिर मेरा सेलेक्शन हुआ पूर प्रदेश से में और मेरा एक साती था गुना का वो और हम दोनों का चेयन हुआ प्रदेश लेवल पर तो मोधी जी आया हुआ पर मुझे अच्छा लगा और उन्होंने बात पर ही आत मिलाया जैश्राम बोला पूछा आप कहां से हैं पिर मैंने बताए मैं मनसुर जिले से हूं और गाउं बुडा से मेरी फिल्ड है अगरिकल्चर और इंजिनिरिंग और फैब्रिकेशन नागपूर में उन्होंने सारी आप क्या करते हैं मैंने सारी चीज़े बताई हुन लोग उनको और दिल्ली ग्रव मंत्राले से भी मेरा स्वागत हुआ सेर्टिविकेट दिया मुझे और मिठाई वगेरा और जन्वाइव अगेरा पहन पहना कर मेरा स्वागत किया अब बहु बहुत अच्छी योजना है मुझे लगता है कि एसी योजना और आगे भी चलनी चाहिए और हम लोगों युवाओ को लाब मिलता रहे हैं मेरा नाम रवी लोहार है यह जो योजना है यसस्वी प्रदान मंत्री नरेंद मोधी जी और मद्ध्यपर्देश के मुखिया डाक् सब्सक्राइब युवाओं का युवाओं के पास अच्छा गाहा है और यह हमारे गाओं का जो मलारगड विदान सभा बुड़ा मंदल से इसका नागपूर में राज इस्त्री चैन हुआ था पीम विश्वक्रमा युजना के अंतरगत और युवाओं को और आगे प्रुस श़ूत हो और यहीं दाना का लाभ युवाओं को मिले और यहीं काम ना करते सब्सक्राइब और याइस उरे कारता है। पुब यूजना के अंतरगत पर चैन हुआ इसका वनसौर चैनिंग वहां से फिर यह गया और गोळियर से चैन होके नागपुर गया और मोजी जी की सेमिनियार में आये थे और मोजी जी का और मोण जी यादव, डक्टर मोणी यादव का धन्यवाद करना चाहूंगा और जो हमारे चोटे से गाउं बुड़ा से हमारे चोटे भाई पूत्र समान हैं जो इसका चैन हुआ